गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? सबसे पहले तो आपका हमारे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे महत्वपूर्ण और अहम खबरों की, जो कि आपके लिहाज से काफ़ी खास हो सकती हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले जो बात कर लेते हैं वो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की एक महत्वपूर्ण खबर। एपीएस भर्ती का विज्ञापन फंसा, आठ साल पुरानी भर्ती भी अब तक पूरी नहीं करा सका यूपीपीएससी। तो अपर निजी सचिव के 250 पदों का अधियाचन मिलने के बावजूद उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं कर रहा। शुक्रवार को तमाम अभ्यर्थी आयोग पहुंचे और ज्ञापन देकर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी करने की मांग की। अभ्यर्थियों ने कहा कि उन्हें उम्मीदें हैं, आयोग वर्ष 2013 की एपीएस भर्ती अब तक पूरी नहीं कर सका है। इस भर्ती की कंप्यूटर परीक्षा नहीं कराई गई। इस भर्ती में शामिल हुए अभ्यर्थी अब ओवरेज हो रहे हैं। वर्ष 2020 में आयोग को एपीएस के तकरीबन 250 पदों का अधियाचन मिल गया, पर 2021 के परीक्षा कैलेंडर में एपीएस भर्ती का जग एपीएस भर्ती को जगह नहीं दी गई। ज्ञापन देने वालों में दीपक कुशवाहा, उमेश पांडे, आशीष कुशवाहा, शैलेश पांडे, विमल पाल आदि मौजूद रहे। तो ये पूरी बात है। तो ये विश्वविद्यालय से जुड़ी शिक्षक भर्ती से जुड़ी खबर है। विश्वविद्यालयों में शिक्षक भर्ती के लिए अब होगी लिखित परीक्षा, बड़ा बदलाव। अभ्यर्थी को कक्षा पढ़ाने का प्रस्तुतिकरण भी देना होगा। तो ये असिस्टेंट प्रोफेसर इस तरह मिलेंगे अंक। ये देखिए, लिखित परीक्षा के बीस अंक, शिक्षण कौशल की जानकारी के लिए प्रस्तुतिकरण व कंप्यूटर ज्ञान बीस अंक, स्नातक स्नातकोत्तर एमफिल तथा समतुल्य डिग्री के आधार पर बेसिक अकादमिक स्कोर बीस अंक, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा निर्धारित व्यवस्था के अनुसार एपीआई तीस अंक, साक्षात्कार दस अंक। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। और असिस्टेंट प्रोफेसर और प्रोफेसर की भर्ती में साक्षात्कार के होंगे अंक। तो यानी कि प्रदेश के विश्वविद्यालय में अब शिक्षक पद पर भर्ती के लिए लिखित परीक्षा होगी। अभ्यर्थी को कक्षा पढ़ाने पढ़ाने का प्रस्तुतिकरण भी देना होगा। लिखित परीक्षा में बहुविकल्पीय बहुविकल्पीय सवाल पूछे जाएंगे। राज्यपाल व कुलाधिपति आनंदीबेन पटेल के निर्देश पर विश्वविद्यालय में शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में बड़ा बदलाव किया गया। अब साक्षात्कार व शैक्षिक योग्यता आदि के भी अंक निर्धारित कर दिए गए। लिखित परीक्षा सिर्फ असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर भर भर्ती के लिए होगी। असिस्टेंट एसोसिएट प्रोफेसर व प्रोफेसर पद के लिए लिखित परीक्षा नहीं होगी। भर्ती परीक्षा कुल सौ अंकों की होगी। साक्षात्कार की वीडियोग्राफी कराई जाएगी और कुला कुलपति इसका वीडियो तीन महीने तीन महीने तक सुरक्षित रखेंगे। तो ये पूरी बात आप यहाँ देख सकते हैं। और कोरोना संक्रमण की वजह से कुछ परीक्षाएं स्थगित हो गई हैं, कुछ परीक्षाएं अभी होनी भी हैं आगे आने वाले टाइम में। तो छः माह में तेरह परीक्षाएं कराने की चुनौती है आयोग के सामने। देख सकते हैं, खबर लिखी है, कोरोना संक्रमण की वजह से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अप्रैल से जून तक की भर्ती परीक्षाएं स्थगित कर दी हैं। तो ये बात आप लोग जानते हैं। और स्थगित परीक्षाओं की यहाँ लिस्ट दी हुई है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो जिसमें पीसीएस सबसे बड़ी परीक्षा थी और जो प्रवक्ता की परीक्षा थी और भी कुछ परीक्षाएँ थी। तो अब संक्रमण नियंत्रित होने लगा है। उम्मीद है कि जुलाई तक कोरोना कर्फ्यू खत्म हो सकता है। ऐसा होने पर जुलाई से दिसंबर महीने तक आयोग को तेरह परीक्षाएँ कराकर अविलंब उसका रिजल्ट जारी करने की चुनौती रहेगी। यानी कि तेरह परीक्षाएँ हो जाएँगी और उसका रिजल्ट भी जारी करना रहेगा। तो अगर ऐसा ना हुआ तो प्रतियोगी की, प्रतियोगियों की जो है दिक्कतें बढ़ेंगी, साथ ही आयोग के कार्य पर भी विपरीत प्रभाव पड़ेगा। इससे पूरी व्यवस्था पटरी से उतर जाएगी, जिसे सुधारना आसान नहीं होगा। तो बहुत बड़ी चुनौती है और इस चुनौती से अगर नहीं निपटा गया तो वाकई जो कैलेंडर इतने टाइम में दुरुस्त किया गया था, वाकई ये बहुत अच्छी पहल की गई थी कि परीक्षाएँ समय पर हो रही थी, कैलेंडर पूरी तरीके से सुधर चुका था। एक वर्ष में बल्कि एक वर्ष से कम में भी कुछ रिज़ल्ट, फाइनल रिज़ल्ट आए हैं। तो अब ये बड़ी चुनौती बन चुकी है। अगर अगर इसको सुधार लिया गया तब तो आगे वाले कैलेंडर भी सही हो जाएँगे, वरना आगे वाले यानी कि एक दो साल पूरी व्यवस्था बिगड़ी रहेगी। और प्रस्तावित परीक्षाओं में आप जानते हैं कि R O A R O है और और भी कुछ परीक्षाएँ हैं। मुख्य परीक्षा है जो हमारी पी सी एस वाली है, जो कि इसके अलावा और भी कई परीक्षाएँ आप यहाँ पूरी देख सकते हैं लिस्ट, ठीक है। और जो R O A R O मुख्य परीक्षा भी इसी ईयर होनी थी, लेकिन अब अब पता नहीं हो सकेगी या नहीं, लेकिन हाँ ये है कि चुनौती तो है ही और होना चाहिए। अगर हो जाए टाइम से तो बेहतर होगा, क्योंकि लगातार स्थगित हो रही हैं परीक्षाएँ। परीक्षार्थी तैयारी किस चीज़ की करें जब ऐसे स्थगित होती रहेंगी और ये सारी परीक्षाओं का कैलेंडर बिगड़ जाता है तो दिक्कतें तो हम ही लोगों को होती हैं। फ़िलहाल अगर जिसे कि नए अध्यक्ष इन सारी चीज़ों को संभाल लेते हैं तो बहुत अच्छी बात होगी। और सहायक आचार्य पद के लिए कंप्यूटर ज्ञान ज़रूरी है। आप देख सकते हैं लिखा है कि चिकित्सा, कृषि और प्राविधिक विश्वविद्यालय में ये रहेगी व्यवस्था। आप यहाँ देख सकते हैं लिखा है प्रदेश के सभी विश्वविद्यालय में शैक्षणिक पद पर नियुक्ति के लिए एक समान प्रक्रिया लागू होने के बाद सहायक आचार्य पद के लिए कंप्यूटर ज्ञान अनिवार्य कर दिया गया है। तो ये पूरी खबर भी आप देख सकते हैं। और दूसरी लहर का असर 31 तक खत्म करेंगे, जून में और तेज करेंगे टीकाकरण योगी जी। तो लखनऊ मंडल की सभी समीक्षा में सीएम ने कहा कोरोना की तीसरी लहर से निपटने की युद्ध स्तर पर है तैयारी, और होना भी चाहिए, क्योंकि आप देख सकते हैं कि कोविड की वजह से सारे कार्य एकदम रुक से गए हैं। सबसे बड़ी दिक्कत तो हम लोगों को है, बाकी तो है ही, सभी को दिक्कत तो है ही, लेकिन ये है कि जो शिक्षा व्यवस्था है एकदम चौपट हो गई है और सारी जो परीक्षाएँ हैं वो स्थगित हो रही हैं और आगे भी कुछ पता नहीं है। तो अगर ये बीमारी जल्द से जल्द मतलब रुक जाए, ये लहरों से निपटा जा सके, तो जल्द से जल्द जो कुछ आगे भी बढ़ा जा सके। हम लोगों की जैसे कि एल टी की ज्वाइनिंग की बात हो या और सारे बातें हों, बहुत सारी बातें हैं, तो सारी ही बातें एकदम स्टॉप हो गई हैं, एकदम फुल स्टॉप लग गया है उन पर। तो आप देख सकते हैं लिखा है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर के असर को 31 मई तक खत्म करने का लक्ष्य है। अच्छी बात है, 31 मई तक ही खत्म हो जाए। दूसरी लहर को नियंत्रित कर जून में टीकाकरण की को दोगुना, दोगुनी तीन गुनी रफ्तार से आगे बढ़ाएंगे।
और यूपी में ब्लैक फंगस अधिसूचित बीमारी, कोरोना से जंग में ब्लैक फंगस नई चुनौती, सचेत रहें, अभी लंबी लड़ाई बाकी, ये मोदी जी का कहना है। पीएम ने वाराणसी के डॉक्टरों से संवाद में कहा, जहाँ बीमार वहाँ उपचार के नारे पर चलना होगा, यानी कि जहाँ भी बीमारी है वहाँ तुरंत उपचार शुरू कर दिया जाए और सचेत रहने को कहा गया है। तो ये सारी बातें हैं। और एलटी ग्रेड की बात करें तो कुछ आपको दिखा देते हैं। तो एलटी ग्रेड में कल आ, सभी लोग पूछ रहे थे विकी खान सर के बारे में, तो विकी खान सर से रिक्वेस्ट तो हम लगातार कर ही रहे थे, बाकी आ, आपकी रिक्वेस्ट को भी हमने स्क्रीनशॉट के तौर पर भेजा था जैसे कि आपकी भी पहुँचे। लेकिन मैं बस यही चाह रही थी कि विकी खान सर का कोई पोस्ट आए और देखिए पोस्ट आई और आप लोगों तक पहुँच चुकी होगी, ये मैं जानती हूँ, और एक वीडियो अपलोड भी कर दिया गया था। बाकी ये सारी बातें आप लोगों को पता लग गई होंगी। तो अब ये है कि अलीगढ़ में है अंजना मैम जी, और जैसे ही यहाँ आते हैं तो प्रतियोगी मोर्चा मिले मिलने की पूरी तैयारी में है और इन लोगों का कांटेक्ट लगातार, मतलब ये लोग उच्च स्तर के अधिकारियों से लगातार संपर्क में हैं और जो भी है पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि हमारा कार्य कहाँ तक है, किस स्तर पर है, कार्य में कोई गति है या नहीं है, ये सारी बातें प्रतियोगी मोर्चा की नज़र में है। तो आप लोग परेशान नहीं ना हो, प्रतियोगी मोर्चा हमारे साथ है और हमेशा रहेगा। और ये बातें आप लोग यहाँ देख सकते हैं, आप लोगों तक ये बातें पहुँच चुकी हैं, इसलिए मैं इसको रिपीट नहीं कर रही हूँ। और जैसा कि बस इसमें यही लिखा है कि जिन भाइयों बहनों ने टीजीटी माध्यमिक का इंटरव्यू छोड़ा है उनका पुनः धन्यवाद। और हमारा मोर हमारे मोर्चा अध्यक्ष विकी खान सभी क्रियाकलापों में पूरी तरह संलग्न है तथा शासन प्रशासन की पूरी गतिविधियों पर नज़र रखे हुए हैं। मुझे विकी खान के नेतृत्व पर गर्व है, आपको भी गर्व होना चाहिए। तो और जो है अगर लखनऊ जाने की बात हुई तो विकी खान जी तैयार हैं। इसके अलावा जो है अभी अंजना मैम यहाँ नहीं है, लोग मिलना चाह रहे थे तो आपको बता दिया गया अंजना मैम अलीगढ़ में है और जल्दी प्रयागराज आएंगी तो फिर उनसे मिलने की भी कोशिश की जाएगी। बाकी देखिए ये है कि पोर्टल खुलने, अगर पोर्टल मतलब वो जून में खुल जाता है, अरे मई लास्ट में ही खुल जाए तो बहुत बेहतर होगा। हम लोगों की कोशिश तो यही है कि जून में ही ज्वाइनिंग मिले और हम चाहते हैं कि सभी लोग ट्वीट अभियान अपना तेज़ रखें। और टाइमिंग हम आपको बता दें, टाइमिंग जो है ग्यारह से एक बजे है, ठीक है। तो ग्यारह से एक बजे तक टाइमिंग कर दी गई है ट्वीट अभियान की, तो आप लोग उससे ज़रूर जुड़ें। और फ़िलहाल आपको इतना ही बताना था अभी तो एलटी के बारे में कि जो है प्रतियोगी मोर्चा हमारे साथ है, हमेशा रहेगा। बाकी आप अपने स्तर पर जो प्रयास कर रहे हैं वो करते रहिए, तेज़ करते रहिए, क्योंकि सरकार ऐसे सुनने वाली नहीं है। तो ये बात अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि सारे कार्य शुरू हो चुके हैं तो हमारा कार्य क्यों विलंब में रहे, हमारा कार्य क्यों रुका रहे, हमारा कार्य में, हमारे कार्य में भी गति दिखाई देना चाहिए, चाहे थोड़ी ही सही लेकिन गति तो दिखनी चाहिए।
और यही हम चाहते हैं कि पोर्टल खुलेगा और काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो एक गति आएगी और उसके बाद जो है आगे की प्रोसेस हो सकेगी। तो यही हमारा मुद्दा होना चाहिए कि अंजना मैम जैसे ही आए वैसे ही हमें विक्की खान सर से फिर से रिक्वेस्ट करनी होगी कि सभी लोगों को एक बार अंजना मैम से मिलना होगा और जल्द से जल्द थोड़ा दबाव बनाना होगा जिससे कि हमारा कार्य जल्द से जल्द गति में आ सके और ये प्रोसेस कंप्लीट होकर ज्वाइनिंग मिल सके। और परिषदीय विद्यालयों के बच्चों की नहीं हो सकी ऑनलाइन पढ़ाई शुरू। बच्चों के अभिभावकों के मोबाइल नंबर जुटाने में शिक्षकों को आ रही समस्या। दूरदर्शन पर शुरू हुई पाठशाला। तो ये बात आप देख सकते हैं यहाँ पूरी खबर। उच्च शिक्षा में कर्मचारियों व शिक्षकों का वेतन फंसा, शासन तक पहुँची शिकायत, क्षेत्रीय उच्च शिक्षा अधिकारियों कुल सचिवों को पत्र जारी। तो ये हर तरफ ये दिक्कतें आप देख सकते हैं और यहाँ भी ये दिक्कतें हैं और शिकायतें पहुँचती रहती हैं और शिकायतों के लिए बार बार आंदोलन जैसा उठाना पड़ता है, तब जाकर कहीं मांग हमारी सुनी जाती है। अभी हालात इस तरीके के हो गए हैं। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं राज्य विश्वविद्यालयों, निजी विश्वविद्यालयों, राजकीय महाविद्यालयों, अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों और स्ववित्त पोषित महाविद्यालयों में शिक्षकों कर्मचारियों का वेतन फंसा हुआ है। इस मामले में शासन ने संज्ञान लेते हुए उच्च शिक्षा निदेशक, सभी राज्य एवं निजी विश्वविद्यालय कुल सचिवों और क्षेत्रीय उच्च शिक्षा अधिकारियों को पत्र जारी कर सर्वोच्च प्राथमिकता के आधार पर वेतन जारी करने के निर्देश दिए हैं। तो ये वेतन जारी करने के निर्देश प्राप्त हो गए हैं। शासन तक शिकायत पहुँची है कि कई राज्य व निजी विश्वविद्यालयों, राजकीय महाविद्यालयों, अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों और स्व स्ववित्त पोषित महाविद्यालयों के शिक्षकों को वेतन का भुगतान नहीं हुआ है। यानी कि जब शिकायतें पहुँचती हैं तब उन शिकायतों का निस्तारण भी होता है। जिस तरीके क्योंकि शिकायतें नहीं पहुँचती, मांग नहीं उठाई जाती तो वो मांग सुनी भी नहीं जाती। और ये पूरी बात आप यहाँ देख सकते हैं। चिकित्सा, कृषि और प्राविधिक विश्वविद्यालय में ये रहेगी व्यवस्था, सभी विश्वविद्यालय में समान चयन प्रक्रिया लागू। और दसवीं की आप देख सकते हैं कि हाई स्कूल में प्रमोट करने की तैयारी है, इंटर का क्या होगा ये तय नहीं। और ऑनलाइन पढ़ाई शुरू, दसवीं बारहवीं के परीक्षार्थी परेशान, मेधावियों को मिलेगा, मिलेगा मौका। यूपी हाई स्कूल के परीक्षार्थियों के प्रमोट होने पर सबसे अधिक जो चिंतित मेधावी छात्र छात्राएँ हैं उन्हें कैसे अंक मिलेंगे, इस पर यूपी बोर्ड सीबीएसई की तरह से ये निर्णय ले सकता है। यदि कोई मेधावी अपने अंकों से संतुष्ट नहीं है तो लिखित परीक्षा दे दे। अन्य कई बिंदुओं पर मंथन चल रहा है। और ये पूरी खबर भी आप देख सकते हैं। मृत शिक्षकों के आश्रित बन सकते हैं लिपिक। शासन, कार्मिक, वित्त विभाग व बेसिक शिक्षा परिषद 20 माह से जुटा, अब जल्द ही शासनादेश भी जारी होने की उम्मीद जगी। तो ये पूरी खबर भी देख सकते हैं। और परिषदीय स्कूलों में स्थापित होगी वर्षा जल संरक्षण प्रणाली, स्कूलों में होगा स्वच्छता संबंधी सुविधाओं का विकास। तो ये पूरी खबरें हैं।
बहुत अच्छी बात है कि ब्लैक फंगस से निपटने के लिए सरकार ने झोंकी ताकत, बचाव व इलाज के लिए समिति गठित, सौंपेगी रिपोर्ट। तो आईसीएमआर ने पहचान जांच के लिए जारी किए दिशा निर्देश, पांच नई कंपनियों के इसके इलाज के इस्तेमाल इस्तेमाल दवा बनाने की मंजूरी। और बेसिक शिक्षकों का अंतर जनपदीय तबादला रद्द करने पर जवाब तलब। आवेदन में शहरी और ग्रामीण विकल्प गलत भरने वाली शिक्षकों ने दाखिल की याचिका। तो ये पूरी खबर है, आप देख सकते हैं। और परिषदीय पारस्परिक तबादले पर आए 80 शिक्षकों को वेतन का इंतजार, तो ये भी आप देख सकते हैं यहाँ। कोरोना से मृत शिक्षकों के परिजनों की हर संभव मदद करेगी सरकार। बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री ने मृत शिक्षक के आश्रित को सौंपा नियुक्ति पत्र। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you, bye bye.